नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, एक न्यूज आ रही है एशियन कंट्रीज से। एक एशियन कंट्रीज है थाईलैंड। दरअसल ये खबर वहाँ से आ रही है जो एक डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी एक मीटिंग चल रही है जिसमें अपने मंत्री पीयूष गोयल जी गए हुए हैं। वहाँ से एक भारत के लिए खबर आ रही है जिसमें थाईलैंड ने भारत की कुछ आलोचना करी है। आलोचना किस चीज़ की करी है दोस्तों? जो हम लोग ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है ना अपना, जिसमें गेहूँ और चावल सरकार दिलवाती है पब्लिक को, उससे रिलेटेड ये खबर आ रही है। आइए पूरा विस्तार से बताता हूँ कि एक्चुअल में खबर है क्या। दरअसल दोस्तों बात यह है कि डब्ल्यूटीओ में एक मीटिंग चल रही है जिसमें ये सारे मुद्दे उठाए जा रहे हैं। उसमें क्या है कि थाईलैंड की एक जो राजदूत हैं वहाँ पर उन्होंने भारत की इसमें आलोचना करी है कि भारत किसानों से जो गेहूँ खरीदता है, चावल खरीदता है, वो बहुत ही सस्ते दामों पे खरीदता है और फिर उस सस्ते दामों पे खरीदने के बाद वो इस चावल को विश्व में एक्सपोर्ट करता रहता है, सभी देशों को बेचता रहता है। तो इससे क्या है कि भारत अपना जो चावल है वो सस्ते रेट में दूसरे देशों को बेच पाता है। तो भारत ने ये चीज़ उनकी सुनी और इसका भारत ने बहुत ही पुरजोर तरीके से खंडन किया इनकी बातों का कि जो आप कह रही हैं ऐसा बिल्कुल सही नहीं है। दरअसल भारत जो किसानों से खरीदता है गेहूँ, वो उनका हंड्रेड परसेंट गेहूँ नहीं खरीदता है, ना ही वो चावल हंड्रेड परसेंट खरीदता है। तो वो जो चावल खरीद रहा है वो ओनली फोर्टी परसेंट खरीदता है। मतलब अगर एक किसान ने गेहूँ की पैदा, सॉरी, चावल की जो पैदावार करी है, जो धान की पैदावार करी है, मान लो सौ किलो की करी है, तो भारत जो सरकार है वो उससे खाली चालीस किलो ही खरीद रही है, इससे ज़्यादा नहीं खरीदती है। अच्छा, अब इसको खरीद लिया, फिर इसको खरीदने के बाद ऐसा नहीं है कि वो कहीं उसको एक्सपोर्ट करने लगती है। भारत सरकार इस खरीदे हुए अनाज को गरीब जनता के बीच में बंटवाती है, जो हम लोगों को देखने को मिलता है, जिसको हमें राशन का कार्ड ले जाकर हम दुकान से ले लेते हैं सामान, यही तो है, ये किसानों से ही तो खरीदा हुआ है, ये हम एक्सपोर्ट थोड़ा कर रहे हैं। दरअसल थाईलैंड को मिर्ची इस चीज़ से लगी हुई है कि भारत 2018 से लेकर 2022 तक दुनिया में सबसे ज़्यादा चावल एक्सपोर्ट करने वाले देशों में पहले स्थान पर था। तो ये, और उसके बाद से अभी की अगर देखें तो थाईलैंड और वियतनाम ये दो कंट्री हैं जो अपना एक्सपोर्ट में ऊपर हैं अभी, ये बहुत ज़्यादा सप्लाई कर रहे हैं। तो इस वजह से थाईलैंड को बहुत ज़्यादा मिर्ची लगी। लेकिन भारत ने जब इसकी आपत्ति दर्ज कराई ऑफिशियली, भारत ने इसका बहुत ही ज़्यादा कड़ा विरोध किया। तो जब ये किया तो उसकी वजह से उनकी जो राजदूत है उसको वहाँ से हटा लिया गया। थाईलैंड सरकार ने अपनी राजदूत को वापस बुला लिया है। तो दोस्तों कोई चीज़ अगर फैक्ट के साथ बोली जाए तब तो चीज़ें सही होती हैं। कुछ भी ऐसे किसी भी कंट्री के ऊपर उल जलूल हम जो आरोप लगा देते हैं, ये इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। ये एक बहुत ही ज़िम्मेदारी वाली जगह थी ये, जहाँ पे सारी मीटिंग हो रही थी और कुछ भी ऐसे बोल देते हैं। इतना तो कम से कम अगर आप डीप स्टडी नहीं भी कर सकते हैं तो सिंपल आप गूगल से पढ़ लीजिए कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, क्या भारत किससे खरीदता है, कितने में खरीदता है, कहाँ एक्सपोर्ट करता है। ये सारी जानकारी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो कहीं से पता ना लग सके। और आप एक ज़िम्मेदारी वाले पद पे बैठे हुए हो और इस तरह का कुछ भी आप बोल के निकल जाते हो। एक भारत की एक प्रतिष्ठा है, एक रेपुटेशन है, उसको ये लोग डेंट लगाने की कोशिश करते हैं। लेकिन चलो जो भी हुआ, अब उसका एक उन्होंने एक अच्छा कदम लिया है जिससे उन्होंने अपने राजदूत को वापस बुला लिया है। इससे क्या है कि भारत की एक छवि भी ख़राब हो रही थी। अब कम से कम ये अच्छी बात है कि उस पर एक चर्चा ये हुई, भारत ने अपनी क्लैरिफिकेशन दी, सारे फैक्ट्स रखे उनके सामने और सामने रिजल्ट ये आया कि उनको अपने राजदूत को हटाना पड़ गया। और भारत का गेहूँ और चावल जो भी खरीदते हैं, ये भारत के सरकार का अधिकार क्षेत्र में है कि वो अपने मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे वो एटलीस्ट खरीद सकें। पूरा नहीं खरीदते हैं, लेकिन जितना हमें डब्ल्यू टी ओ के एग्रीमेंट्स के अकॉर्डिंग हमें ख़रीदना चाहिए उतना हम अपने फार्मर से ख़रीदते हैं, ये ज़रूरी भी है किसी भी देश के लिए। दोस्तों, अब इससे जुड़ी हुई अगर कोई और न्यूज़ आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you.
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।